Had had to का प्रयोग। जब कोई भी हिंदी का वाक्य जिसके अंत में करना ही था आए, उसका अनुवाद हम Had had to के माध्यम से करेंगे। दूसरी सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखनी है, सभी सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, सभी सब्जेक्ट के साथ में Had had to का प्रयोग करेंगे। Had had to के, अ, सेंटेंसेस कैसे होंगे? मुझे उससे बात करनी ही थी, हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही थी, तुम्हें मेरी बात माननी ही थी, उसे यह चैप्टर तैयार करना ही था, दीपिका को मुझसे मिलना ही था, उसे यह सब बात समझनी ही थी। इन सभी सेंटेंसेस में जो यहाँ पर लिखे हुए हैं उनमें सब में एक ही कॉमन चीज़ है। लास्ट में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो लिखा हुआ है करनी ही थी, करनी ही थी या करना ही था। इस प्रकार के अगर कोई भी सेंटेंस आपको ENGLISH में ट्रांसलेट करने हैं तो आप Had had to के माध्यम से करेंगे। हम देखते हैं यहाँ पर शब्द संरचना कैसी होगी और रूल कौन सा अप्लाई करना है। अफर अफर्मेटिव सेंटेंस में शब्द स-, वाक्य संरचना होगी subject plus had plus had plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। ध्यान रखिए यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और उसके बाद में ऑब्जेक्ट आएगा। सेंटेंस बना के देखते हैं। मुझे उससे बात करनी ही थी, यहां पर आई आएगा मुझे के लिए। I had had to talk to him, जैसा कि हमने इसके पहले बात करी है। सब्जेक्ट सिंगुलर हो, प्लूरल हो, फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको हर एक सब्जेक्ट के साथ में Had had to का प्रयोग करना है। दूसरा सेंटेंस है, हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही थी। We had had to prepare for exam. Next sentence देखते हैं, तुम्हें मेरी बात माननी ही थी। You had had to obey me. Next, उसे यह चैप्टर तैयार करना ही था। He had had to learn this chapter. दीपिका को मुझसे मिलना ही था। Deepika had had to meet me. उसे यह सब बात समझनी ही थी। She had had to understand this. अभी एक बात और यहां पर क्लियर हो गई है, ट्रांसलेशन के नज़र से तो ये बहुत ही ज़रूरी सेंटेंसेस हैं, बट इन सेंटेंसेस को देखने के बाद हमें ये भी क्लियर हो जाता है कि ऐसे वाक्य हम अपने डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, लेकिन जब उनको सेंटेंस बनाने की बारी आती है तब हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर हम इन सेंटेंसेस को ध्यान से देखें हम अपने डेली यूज़ में इनको करते हैं, बहुत आसानी के साथ हम इनको ENGLISH में बोल सकते हैं। अब इन्हीं सेंटेंसेस को हम Negative Sentence कैसे बनाना है ये देखते हैं। सबसे पहले हम Negative सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर देखेंगे। सब्जेक्ट, हैड, हैड के बाद हम नॉट लगाएंगे, उसके बाद Had TO का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले क्या लगाएंगे? सब्जेक्ट, उसके बाद हम हैड का यूज करेंगे और इस हैड के बाद नॉट लगाएंगे और उसके बाद Had TO का प्रयोग करेंगे। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस Obj. चलिए देखते हैं कुछ सेंटेंसेस का हम यहाँ पर ट्रांसलेशन करते हैं। मुझे उससे ये बात करनी ही नहीं थी। ऐसे सेंटेंस हम दिन में बोलते हैं, कई बार बोलते हैं, लेकिन जब उसको ENGLISH में ट्रांसलेट करने की बारी आती है तो हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये सेंटेंस कैसे बनेगा। मुझे उससे ये बात करनी ही नहीं थी। I had not had to talk to him on this matter. हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही नहीं थी। We had not had to prepare for exam. तुम्हें उसकी बात माननी ही नहीं थी। You had not had to obey him. Next sentence देखते हैं। उसे यह चैप्टर तैयार करना ही नहीं था। He had not had to learn this chapter. दीपिका को उससे मिलना ही नहीं था। दीपिका had not had to meet him. उसे यह सब बात करनी ही नहीं थी। She had not had to talk all these. तो आपने देखा कितनी आसानी से हम इन सेंटेंसेस को ENGLISH में ट्रांसलेट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इंटरोगेटिव सेंटेंस को हम कैसे ENGLISH में ट्रांसलेट करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लेकिन यहाँ सबसे पहले आपको यह ध्यान देना है कि ये प्रश्नवाचक वाक्य कैसे हैं। वो प्रश्नवाचक वाक्य जो क्या से स्टार्ट हो रहे हैं, क्या शब्द से स्टार्ट हो रहे हैं। अगर कोई भी सेंटेंस क्या शब्द से स्टार्ट होता है तब हम उसकी हेल्पिंग वर्ब सेंटेंस में सबसे पहले रखते हैं। जैसे कि यहाँ पर हैड हमने सबसे पहले रखा है, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद had plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म और सबसे लास्ट में हमने Obj को रखा है। सेंटेंस देखते हैं, क्या मुझे उससे यह बात करनी ही थी? Had I had to talk to him on this matter. क्या हमें एग्जाम की तैयारी करनी ही थी? Had we had to prepare for exam. क्या मुझे तुम्हारी बात माननी ही थी? Had I had to obey you. Next देखते हैं, क्या उसे यह चैप्टर तैयार करना ही था? Had he had to learn his chapter. Next, क्या दीपिका को तुमसे मिलना ही था? Had Deepika had to meet you. क्या उसे यह सब बात करनी ही थी? Had she had to talk on all these. आप इस प्रकार के सेंटेंस को डेली यूज़ में ले सकते हैं। अगर आप डेली यूज़ में लेंगे तो आपको बहुत अच्छी PRACTICE हो जाएगी। अब इसके आगे हम कुछ सेंटेंसेस और बनाने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। So please subscribe this channel. अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन होती है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। Thanks for watching.